नमस्कार दोस्तों, सभी को गुड इवनिंग, सभी को गुड आफ्टरनून, सभी को राधे राधे, सभी को जय सिया राम। जल्दी से बताएंगे सभी के सभी कैसे हैं। हम ऐसी आशा करते हैं सभी बच्चे एकदम बढ़िया होंगे, एकदम चंगे होंगे, एकदम मस्त होंगे, मजे में होंगे। ठीक भाई, हाँ जी, एकदम कसूते होंगे सभी के सभी बच्चे, कसूते होंगे, समझते हो ना कसूता। हाँ, तो जल्दी से बताओ कौन कौन हमारे साथ लाइव आ चुका है। रैपर रवि हैं हमारे साथ आ चुके हैं, कुसुम हैं, विजय राजपूत हैं, अंशिका यादव आ चुकी हैं, विपिन कुमार आ चुके हैं और अभिनव आ चुके हैं, डी के सेवन आर्मी आ चुके हैं। हेलो भावना मैम, तो hello D K seven army. Lalit Lalwani आ चुके हैं, पूजा कुमारी आ चुकी है हमारे साथ, सुरेश आ चुके हैं, राधा यादव आ चुकी हैं, फ्यूचर के फौजी भी आ चुके हैं और मैडम को हाथ जोड़कर नमस्कार कर रहे हैं। तो भैया फ्यूचर फौजी हमारा नमस्कार भी आप स्वीकार कीजिए। आवाज सबको क्लियर होगी, सबको आवाज आ रही होगी, ऑडियो भी सबको क्लियर है, वीडियो भी सबको क्लियर है। एक बार हाँ जी बोल दो, फिर आगे बढ़ते हैं भाई। हाँ जी, आशुतोष तिवारी भी प्रणाम कर रहे हैं, तो आपका भी प्रणाम हमने स्वीकार करा। मनीष मनीष भी हैं हमारे साथ, सुरेश कुमार हैं, स्टेफन स्ट्रेंज रीडर भी हैं भाई, ये भी हाथ जोड़कर नमस्ते कर रहे हैं। संतोष कुमार, ट्विंकल आ चुकी हैं आज हमारे साथ, निरंजन कुमार हैं, इंदू भी हैं भाई हमारे साथ। हाँ जी, जल्दी जल्दी आइए और उन दोस्तों को जरूर बुला के लिए आइए। विवेक शर्मा आ चुके हैं जो कि बुलावे से आते हैं, तो लगा दीजिए बुलावा क्लास का, जल्दी से बुला के लेके आइए उन दोस्तों को जो सो रहे हैं अभी तक, उनको जगाना है आपको, ठीक है। तो जल्दी से उनकी दोपहर की नींद को भगाओ और बुला के लेके आओ कि बज चुके हैं चार बजकर दो मिनट और आपकी मैडम आ चुकी हैं लाइव, तो आप लोग भी उठो और जल्दी से लेने चलो क्लास को, ठीक भाई। हाँ जी, हरीश मौर्य बोल रहे हैं I am new student, तो न्यू स्टूडेंट हो, आपका स्वागत है हरीश मौर्य जी। दिनेश निषाद बोल रहे हैं हाय, कोमल पाल आ चुकी हैं, विकास ट्यूटोरियल आ चुके हैं, प्लीज मेरा नाम भी ले दे, ये बोल रहे हैं, तो आपका नाम ले दिया भाई विकास ट्यूटोरियल जी। हाँ जी, जल्दी जल्दी आइए सभी बच्चे। हाँ जी, शिवम कमायमी भी हैं हमारे साथ। हाँ जी, हाँ जल्दी आ जाइए सभी बच्चे, क्लास को करते हैं शुरू। सुशील भी आ चुके हैं, दिनेश आ चुके हैं, छोटू आर डब्ल्यू से गुड इवनिंग कर रहे हैं, गुड इवनिंग। विमला आ चुकी हैं हमारे साथ, चंद्रमुखी जी भी आ चुकी हैं, चंद्रमुखी आइए भाई आपका स्वागत है। मैम पुष्पा भी आ गया है, बिल्कुल पुष्पा का ही तो इंतजार था। रोहित पाल आ चुके हैं शाहजहांपुर 27 से, मनीष भी आ चुके हैं, तो जल्दी जल्दी आ जाओ सभी बच्चे, जल्दी जल्दी आओ। जो भी बच्चे आ रहे हैं सभी को मेरा प्रणाम, सभी को मेरा नमस्कार। सभी उम्मीद करती हूँ एकदम बढ़िया होंगे, एकदम कसूते होंगे, ठीक है।
मैं यूपी से हूँ, मैंने आपको बताया था भाई मैं यूपी से हूँ, ग्रेटर नोएडा, ठीक है। हाँ जी मैडम, समझ में आ गई बात, क्योंकि नए बच्चे आते हैं तो डेली पूछते हैं। मेरा नाम भावना भाटी है और मैं यूपी से हूँ, ठीक है भाई। तो जल्दी जल्दी आ जाओ, क्लास को शेयर करो और क्लास को लाइक कर दो, क्लास को करते हैं स्टार्ट, ठीक। तो आज का हम लोगों का टॉपिक क्या था? आज कल हमने क्या पढ़ा था? कल हमने पढ़ी थी कुछ बीमारियां। कौन सी बीमारियां? ऐसी बीमारियां जो होती हैं प्रोटोजोआ से, जो किससे होती हैं बेटा? प्रोटोजोआ से होती हैं, ठीक है। यानी कि प्रोटोजोआ जिनको फैलाने का काम करते हैं उन बीमारियों को बोलते हैं प्रोटोजोअल डिजीज। तो अब तक एक बार रिकॉल करते हैं कौन कौन सी बीमारियां हम पढ़ चुके हैं। हम पढ़ चुके हैं आनुवांशिक रोग, यानी कि जो आपको जनरेशन से जनरेशन फैलती है, माता पिता से बच्चों में फैलती है, वो बीमारियां पढ़ चुके हैं। दूसरा हमने क्या पढ़ लिया था? हमने पढ़ लिया था जीवाणु जनित रोग, बैक्टीरियल डिजीज हमने पढ़ ली थी, वो भी हमारी हो गई है जो बैक्टीरिया से होती थी, ठीक है। फिर हमने पढ़ी थी विषाणु से होने वाली बीमारियां, वो हमारी कंप्लीट हो गई। फिर हमने पढ़ी प्रोटोजोअल डिजीज, वो हमारी कल कंप्लीट हो गई है। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे फंगल डिजीज। आज हम पढ़ेंगे बेटा फंगल, आज हम पढ़ेंगे फंगल डिजीज, fungal diseases यानी कि kavak janit rog. फंगल को क्या बोलते हैं? kavak janit rog. ऐसे रोग जो कवक फैलाते हैं, ऐसी बीमारियां जो कवकों के द्वारा होती है। मैडम कवक क्या होते हैं? तो कवक भी एक तरीके के ऑर्गेनिज्म होते हैं। कवक जो होते हैं ये भी एक तरीके के क्या होते हैं बेटा? जीव होते हैं, एक तरीके के ऑर्गेनिज्म होते हैं। ये दोनों तरीके के हो सकते हैं। ये कवक जो हैं ये आपको दोनों तरीके के, कैसे मैडम? तो ये यूनिसेल्यूलर भी हो सकते हैं, ये यूनिसेल्यूलर भी हो सकते हैं। यूनिसेल्यूलर मतलब एक कोशिकीय, ये एक कोशिकीय भी हो सकते हैं, या फिर ऐसे बोल दीजिए कि ये माइक्रोस्कोपिक हो सकते हैं। और क्या बोल सकते हो? ये माइक्रो, ये माइक्रोस्कोपिक हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं माइक्रोस्कोपिक? यानी इनको देखने के लिए हमें किसकी आवश्यकता हो सकती है? सूक्ष्म दर्शी दर्शी की आवश्यकता हो सकती है इनको देखने के लिए। यानी ये इतने छोटे होते हैं कि आपको इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत होगी, ठीक है। तो ये और दूसरा कैसे होते हैं बेटा? तो ये दूसरा है मल्टी सेल्यूलर भी होते हैं, ये मल्टी सेल्यूलर भी होते हैं। यानी कि अगर मल्टी सेल्यूलर की बात करें तो ये बहुकोशिकीय भी होते हैं, बहुकोशिकीय यानी बिना माइक्रोस्कोप के भी आपको ये दिखाई दे सकते हैं। तो फंगस दोनों स्टेजेस में होते हैं, दोनों अवस्थाओं में होंगे, यूनिसेल्यूलर भी होंगे, एक कोशिकीय भी होंगे और मल्टी सेल्यूलर भी होंगे। यूनिकोशिकीय को देखने के लिए, एक कोशिकीय को देखने के लिए किसकी जरूरत होगी? सूक्ष्मदर्शी की।
सभी भाइयों को जाट का राम राम। पंकज मलिक बोल रहे हैं तो सभी को राम राम भाई। हाँ जी, जल्दी जल्दी आ जाओ। मिस साइंस साइंस क्वीन को गुड इवनिंग कर रहे हैं संदीप कालिया यूपी सेवनटीन। तो गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो यहाँ से आपको क्या याद रखनी है कि ये जो कवक होते हैं ये दोनों तरीके के होते हैं। कैसे कैसे, यूनिसेल्यूलर भी होंगे, एक कोशिकीय भी होंगे, माइक्रोस्कोपिक जिसको बोलते हैं, सूक्ष्मदर्शी भी होंगे। सूक्ष्मदर्शी से दिखाई देंगे, नॉर्मल आइज से आपको नहीं दिखाई देंगे। दूसरा मल्टी सेल्यूलर भी होते हैं, यानी कि बहुभुजी बहुकोशिकीय होते हैं, यानी कि आपको बिना माइक्रोस्कोप के भी दिख सकते हैं कुछ कुछ, ठीक है। अब जैसे आपसे कोई पूछ ले तो जितने भी आपको बेटा रोग फैला रहे हैं, जितने भी आपके अंदर क्या फैला रहे हैं, बीमारियां फैला रहे हैं, जितने भी ऐसे फंगस जो आपके अंदर मोस्टली, जो आपके अंदर मोस्टली क्या फैला रहे हैं, बीमारियां फैला रहे हैं, आपके अंदर डिजीजेस फैला रहे हैं, रोग फैला रहे हैं, अधिकतर रोग फैलाने वाले जो ये कवक होते हैं ये एक कोशिकीय होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं, आपको दिखाई नहीं देते यहाँ पे कोई कवक है या, या इसके अंदर कुछ ऐसा ऐसा कुछ फैक्टर है या ऐसा कोई केमिकल है जो आपको बीमारी फैला देगा, तो आप उससे पहले दूर ना हो जाओगे जो आपको दिखाई दे जाए, ठीक है। आपको दिखाई नहीं देते तभी तो आपको रोग फैला रहे हैं। जैसे हमें वायरस नहीं दिख रहा हमारी बॉडी में चला गया, बैक्टीरिया नहीं दिख रहा हमारी बॉडी में चला गया, protozoa नहीं दिख रहा हमारी बॉडी में चला गया और जाकर रोग फैलाते हैं। वैसे ये यूनिसेल्यूलर या एक कोशिकीय कवक जो होते हैं ये आपके शरीर में जाकर क्या फैलाते हैं, रोग फैलाते हैं, ठीक है। और मल्टी सेल्यूलर कौन से होते हैं, तो आपने नाम सुना होगा मशरूम का, ठीक है, मशरूम का आप लोगों ने नाम सुना होगा। तो ये मशरूम क्या है, ये आपको अच्छे से नजर आता है, आप इसको अच्छे से देख सकते हो, सांप की छतरी जिसको आप बोलते हो, जो खाने वाला होता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये होते हैं कैसे, ये होते हैं सारे के सारे मल्टी सेल्यूलर, ठीक है। लकड़ी पर लगने वाला कवक जो था, ठीक है, गोबर पर लगने वाला कवक जो था, जो आपको फफूंदी दिखती है, रोटी पर लगने वाला राइजोबियम जो होता है, ये सारे के सारे क्या है, मल्टी सेल्यूलर हैं, याद रखेंगे बात, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं। आपसे पूछेगा, आपसे पूछेगा कि ये जो कवक है, स्टडी, स्टडी ऑफ फंगस क्या होती है, स्टडी ऑफ फंगस यानी कि जब आप कवकों का अध्ययन करते हैं, कवकों का अध्ययन जब आप करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं। कोई बच्चा मुझे कमेंट करके बताएगा, जब कवकों का अध्ययन करते हैं हम लोग, जब हम स्टडी ऑफ फंगस करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, जल्दी से बताओ। विधि कोहली जी, आपको मुझे रोना रोना क्यों आ रहा है भाई आपको? ऐसा किसने आपको थप्पड़ मार दिया जो रोना आ रहा है? हाँ जल्दी से बताओ, वीडियो क्लियर है? मैक्सिकोलॉजी मुझे आंसर मिल रहा है, आशीष केशरवानी बोल रहे हैं। हाँ माइकोलॉजी, माइकोलॉजी या मायोलॉजी, जल्दी से बताओ।
<coughs> सॉरी सॉरी, <coughs> हाँ जी जल्दी से बताओ। हाँ जी, तो बोलते हैं माइकोलॉजी, याद रखेंगे फंगस के अध्ययन को क्या बोलते हैं हम लोग? माइकोलॉजी। एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे। तो माइकोलॉजी क्या होता है? माइकोलॉजी स्टडी ऑफ फंगस, कवकों के अध्ययन को हम लोग माइकोलॉजी बोलते हैं। और बेटा दो वर्ड हैं ये याद रखना जिनमें आप कंफ्यूज होते हो, एक है मायोलॉजी, एक है मायोलॉजी। और जब भी इन दोनों में से कोई सा भी पूछा जाए, ऑप्शन में दोनों जरूर दिए जाते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए, ऑप्शन में दोनों जरूर दिए जाते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो अब जब आप पढ़ रहे हैं biology rojgar with ankit पर, तो कंफ्यूज तो होना ही नहीं है बिल्कुल भी। तो सुनो, माइकोलॉजी बेटा, माइकोलॉजी, माइकोलॉजी होती है study of fungus. Mycology study किसकी होती है? फंगस की। कवकों के अध्ययन को बोलते हैं माइकोलॉजी। और केवल मायोलॉजी करके मिले, मायो, यहाँ पे है माइको, यहाँ पर है मायो, तो मायोलॉजी होता है स्टडी ऑफ मसल्स, ठीक है। तो पेशी के अध्ययन को बोलते हैं मायोलॉजी और कवकों के अध्ययन को बोलते हैं माइकोलॉजी। बात समझ में आई भाई? अरे हाँ जी या ना जी, बात समझ में आ गई? नेम तो सही लिख यार, आशुतोष तिवारी किसको बोल रहे हो? चलो जल्दी से बताओ। हाँ जी, तो आगे देखो, आगे आपको क्या पढ़ना है यहाँ पर। आपको मैंने अभी बताया कवकों के अध्ययन को माइकोलॉजी बोलते हैं और पेशी के अध्ययन को मायोलॉजी बोलते हैं। बात समझ में आ गई। अब ये जो कवक हैं ये एक्चुअल में क्या है या किस तरीके से अपना खाना बनाते हैं। और एक बात और मैंने आपको बताई थी कि एक ऐसे कवक का नाम बता दो जो, जो एक कोशिकीय होता है, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। एक कोशिकीय कवक का एक एग्जाम्पल है आपको जो याद रखना है। वैसे तो बहुत सारे हैं जो बीमारी वाले पढ़ेंगे, सारे एक कोशिकीय हैं, बट एक का एग्जाम में बहुत बार नाम पूछा जाता है। जल्दी से मैंने आपको बताया भी है बेटा, ईस्ट याद रखना, ईस्ट, ठीक है। ये जो ईस्ट खाते हो आप लोग, जो खमीर होता है, ये खमीर एक कोशिकीय कवक है। और ऐसा कवक जो आपको क्या देता है बेटा, आप इसकी बहुत सारी इंपोर्टेंस होती हैं, ठीक है। ये बहुत सारी विशेषताएं रखता है, बहुत सारी इंपोर्टेंस रखता है। तो ये हमारे लिए बीमारी ना फैलाकर हमारे लिए लाभदायक होता है। याद रखना ईस्ट क्यों लाभदायक होता है, जल्दी से बताओ इसमें कौन सी विटामिन होती है। मैंने आपको जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का सेट कराया था Biology का, वहां बात बताई थी, जल्दी से बताओ। ईस्ट के अंदर लव you mad, mad बोल रहे हो, मैडम बोल रहे चाह रहे हो शायद, अच्छा हाँ, ईस्ट के अंदर कौन सी विटामिन होती है, मैंने आपको एक बात बताई थी, जल्दी से बताओ। तीन चार दिन पुराना क्वेश्चन है, ज्यादा पुराना नहीं है, ठीक है, ज्यादा पुराना क्वेश्चन नहीं है, जल्दी से आंसर बताओ।
विटामिन के आंसर दे रहा है एक बच्चा मुझे, विनीत। बेकरी में यूज किया जाता है, बिल्कुल सही। जितने भी आप बिस्किट बना रहे हो, ब्रेड बनाते हो, इडली डोसा बनाते हो, सब में ईस्ट यूज होता है, ठीक है। हाँ, लेकिन इसमें कौन सी विटामिन? कमल शुक्ला जी आपका नाम हमने ले दिया है भाई, कमल शुक्ला जी आपका नाम हमने दे दिया है, ठीक है। हाँ, केवे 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 बोल रहे हो, याद रखना बी बी कॉम्प्लेक्स की विटामिन बहुत अच्छी मात्रा में होती है इसके अंदर, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स इसमें बहुत अच्छी मात्रा में होती हैं, ठीक है। बी कॉम्प्लेक्स के अंदर आने वाले जितने भी विटामिन है उन सबका बहुत अच्छा सोर्स होती है ईस्ट जो होती है, ठीक। बात समझ में आई सभी को? हाँ जी मैडम समझ में आ गई बात अच्छे से। अब नहीं भूलेंगे इस बात को, अब भूलोगे तो डंडे भी पड़ेंगे, ठीक है, अब भूलोगे तो पिटाई भी होगी तगड़ी वाली फिर। चलो तो आगे चलते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है क्या है, फंगल डिजीजेस, फंगस से होने वाले रोग। तो अभी तक जितने भी रोग पढ़ाए हैं सबको कुछ ना कुछ ट्रिक से पढ़ाया है, ठीक है। जैसे कि बैक्टीरिया वाले रोग जो थे, बैक्टीरिया में आपको एक ट्रिक थी, पंडित का टीका न्यू है, याद आई चीजें? अरे भाई याद आई? हाँ जी याद आ गई। दूसरा विषाणु पढ़ाए थे, ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो, ये थी ट्रिक आपकी विषाणु जनित रोगों की। फिर आपको पढ़ाए थे प्रोटोजोअल डिजीज, उसमें क्या पढ़ाया था, डीएम पी के सिंह थे, ठीक है। आज जो हम फंगस डिजीज पढ़ने वाले हो तो इसकी भी बहुत पॉपुलर सी एक ट्रिक है, सभी बच्चे जानते भी होंगे, जो नहीं जानते उनको वो भी जान जाएंगे आज, ठीक है। तो चाहो तो मैं बार बार बताती हूँ, चाहो तो ट्रिक से याद करो, ना चाहो तो बिना ट्रिक के याद करो, मर्जी आपकी है, आप बिल्कुल फ्री हैं याद करने के लिए। तो ट्रिक वर्ड ले लेते हैं पहले, हमारा क्या है, ठीक है। ट्रिक वर्ड, फंगल डिजीज को किस तरीके से याद करोगे, किस ट्रिक से याद करोगे। तो देखो कई बार होता क्या है कि आप लोग अपने ससुराल जाते हो और टकले होकर चले जाते हो ससुराल, ठीक है, और नाश्ते में आपको फ्रूट व्रूट सर्व कर दिए जाते हैं, आप फ्रूट खाने लग जाते हो मजे से। पीछे से दौड़ा दौड़ा एक बच्चा आता है, वो बोलता है देखो देखो गंजा दामाद फ्रूट खा रहा है, यानी गंजा दामाद खाए फ्रूट। ये बन जाती है किसकी ट्रिक, ये बन जाती है आपकी फंगल डिजीज की ट्रिक, ठीक है। तो कैसे याद रखोगे, गंजा दामाद, गंजा दामाद खाए फ्रूट, खाए फ्रूट। तो ये ट्रिक बन जाती है किसकी, ये ट्रिक बन जाती है फंगल डिजीज को याद करने की, ठीक है। अब फंगल डिजीज हैं तो फंगल डिजीज में क्या क्या चीजें आपसे पूछी जा सकती है। सबसे पहले बीमारी का नाम देके पूछेगा कि ये बीमारी किससे होती है, आप बता देंगे ये बीमारी किससे होती है, ये बीमारी होती है कवक से। तो आपसे क्या पूछेगा, इस ये सारी बीमारियां जो मैं लिख रही हूँ इनके पैथोजन। तो सबसे पहले याद रखो गंजा से होगा बेटा गंजापन, गंजापन, ठीक है, बैलनेस, गंजापन जब बाल झड़ने शुरू होंगे, पढ़ेंगे अभी। दामा से होगा बेटा दमा, दमा यानी अस्थमा, ठीक है, अस्थमा रोग जो होता है। दाद से क्या होगा? द से होगा दाद, जिसको आप रिंग वॉर्म भी बोलते हो, रिंग वॉर्म, जिसको आप रिंग वॉर्म भी बोलते हो। खाए से क्या होगा बेटा? खाज, खाज के बारे में सुना होगा, है ना, स्कैबीज जिसको बोलते हो, स्कैबीज। और ये फ्रूट का मतलब है बेटा athlete foot, athletes, athletes foot, ठीक है, एथलीट्स फूट जिसको आप बोलते हो, एथलीट, एथलीट फूट, ये भी एक बीमारी का नाम है, एथलीट फूट, ठीक। हाँ, तो ये बीमारियां हैं सारी की सारी किससे होने वाली? कवक से होने वाली, ठीक है। अब देखो सबसे पहले तो बीमारियां याद कर ली सारी, ठीक है, किससे हो रही है? कवक से। अब एक कॉमन चीज यहाँ से पूछ ले आपसे कि इन सारी बीमारियों को फैलाने वाला, ये जो बीमारियां मैंने लिखी हैं इनको फैलाने वाले पैथोजन बता दीजिए क्या होता है। आंसर आप करोगे, बताओ जल्दी से, इन सारी बीमारियों का पैथोजन कौन है, इन सारी बीमारियों को फैलाने वाला रोगाणु कौन होता है। कल की क्लास में अच्छे से पढ़ाया था पैथोजन क्या होते हैं, जल्दी से बताओ पैथोजन क्या होते हैं। हाँ जी मैडम जी, आपका ट्रिक बहुत बड़ा है। नहीं बड़ा कहाँ है, चार तो वर्ड हैं, गंजा दामाद खाए फ्रूट, ठीक। हाँ मैम क्लास में शादी करें, किसकी शादी करूं विधि कोहली जी क्लास में? कार्तिक नोटियाल जी आपका नाम भी ले दिया है भाई, कार्तिक नोटियाल जी का भी नाम ले दिया है, ठीक है। हाँ तो मुझे जल्दी से बताओ इस इन सारी बीमारियों का पैथोजन कौन है? तो आप बोलोगे मैडम फंगस है, ठीक है, आप बोलोगे फंगस है यानी कि कवक है। तो पूछ लेगा बीमारी का नाम देकर, पूछ लेगा बैल्डनेस गंजापन, इस इस रोग को फैलाने वाले रोगाणु का नाम बताओ। ऑप्शन क्या होंगे? बैक्टीरिया होगा, वायरस होगा, प्रोटोजोआ होगा, कवक होगा। तो सही ऑप्शन हो जाएगा कवक। वैसे ही दाद के लिए पूछ लेगा, अस्थमा के लिए पूछ लेगा, स्कैबीज के लिए पूछ लेगा, एथलीट फूट के लिए पूछ लेगा। चलते हैं अगली अगली बात पर। अगली बात क्या है भाई, आपसे पूछेगा अब इन, इन सभी बीमारियों को फैलाने वाला जो पैथोजन है वो कवक तो है, बट प्रॉपर कवक का नाम भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि एग्जाम्पल देके पूछ ले कि गंजापन रोग जो होता है ये किस कवक के कारण होता है, तो आप क्या बताओगे, ठीक है। तो देखो ये जो गंजापन है, सभी जानते हैं गंजेपन के सिम्टम क्या है। आपके सर के अंदर एक फंगस लग जाती है, इस फंगस से बहुत ज्यादा ईचिंग होती है और बाल जो है वो झड़ना शुरू हो जाते हैं, बहुत ज्यादा हेयर फॉल होगा, तो यही होता है क्या, गंजापन। कई बार पुरुषों के अंदर तो पूरा एकदम बाल पूरे निकल जाते हैं, ठीक। तो गंजापन किसके कारण होता है, किसके कारण होगा, तो आप लोग बताएंगे कवक के कारण। कौन से कवक के कारण? टीनिया कवक का नाम है बेटा टीनिया कैपिटिस, टीनिया कैपिटिस, ठीक है, हिंदी में भी यही रहेगा, टीनिया कैपिटिस, कैपिटिस। तो टीनिया कैपिटिस फैलाता है आपके अंदर कौन सा रोग? गंजापन रोग, याद रखेंगे। कवक का नाम है टीनिया कैपिटिस। आगे पूछे अस्थमा, तो अस्थमा क्या है बेटा? अस्थमा के बारे में बहुत सारी चीजें जो आपको थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना है, पहले इसको इरेज कर देते हैं। अस्थमा के बारे में सुनो, अस्थमा जो होता है ये आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड एक डिजीज है। क्या है? एक रेस्पिराइट, रेस्पिरेटरी, एक रेस्पिरेटरी डिजीज है बेटा, एक श्वसन संबंधी रोग है, श्वसन संबंधी रोग होता है अस्थमा, या एक तरीके की एलर्जी होती है ये, ठीक है। अस्थमा जो है श्वसन रोग होता है और या एक तरीके की बोल सकते हो श्वास संबंधी एलर्जी है, ठीक है। क्यों होती है ये एलर्जी? एक फंगस के कारण होती है। इस फंगस का नाम क्या है? तो आप याद रखना एस्परजिलस, एस्परजिलस। जो फंगस आपके अंदर अस्थमा रोग फैला रहा है उसका नाम क्या है? एस्परजिलस फ्यूमिगेटस, एस्परजिलस फ्यूमिगेटस, ठीक है, Aspergillus fumigatus, Aspergillus, Aspergillus fumigatus, fumigatus, fumigatus. तो आपसे पूछ सकता है कि हमारे अंदर अस्थमा रोग फैलाने वाले कवक का नाम बताइए, याद रखना एग्जाम में पूछा जाता है, एस्परजिलस फ्यूमिगेटस। ये क्या काम करता है एस्परजिलस फ्यूमिगेटस? फ्यूमिगेटस जो कवक होता है ये डस्ट के अंदर मोस्टली डस्ट से ये आपकी बॉडी में पहुंचेगा और आपकी ट्रैकिया, ये जो आपकी सांस वाली नली है, इसके अंदर जाकर बैठ जाता है, ट्रैकिया के अंदर जाकर बैठ जाएगा, सांस वाली नली के अंदर। तो जैसे ही आपको कभी भी आप रनिंग कर रहे हो या कभी भी डस्ट उड़ रही है कहीं भी, तो ऐसे व्यक्तियों को जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम है उनका सांस फूलना शुरू हो जाता है, यानी उनको सांस लेने में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि ये जो एस्परजिलस फ्यूमिगेटस है, मान लीजिए ये क्या है बेटा, आपकी ट्रैकिया है, आपकी श्वसन नली है। क्या है ये? आपकी श्वसन नली है, ट्रैकिया जिसको हम लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं श्वसन नली को वैज्ञानिक भाषा में? ट्रैकिया। पढ़ाया था ना रेस्पिरेटरी सिस्टम में, श्वसन तंत्र में। तो इस ट्रैकिया से आ, आ, हवा जाती है अंदर, ठीक है। तो होगा क्या, ये जो एस्परजिलस फ्यूमिगेटस है ये हमारी इस ट्रैकिया में जाकर ऐसे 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 एक जाल सा बना लेता है, आपकी ट्रैकिया में जाकर एक जाल सा बना देगा, ठीक है, एक जाल सा बना देगा इस तरीके से। तो जो बाहर से नाक के थ्रू आप एयर लेके जा रहे हो अपनी फेफड़ों के अंदर, तो फेफड़ों में एयर जो है वो बहुत कम अमाउंट में पहुंच पाती है, क्योंकि इसने पूरी ट्रैकिया को ढक लिया है जाल सा बनाकर, ठीक है। तो पूरी जो फेफड़ों के पास जो एयर है वो बहुत कम अमाउंट में पहुंचती है, इसीलिए ऐसे लोग जल्दी जल्दी उनका सांस फूलना शुरू हो जाता है, उनको बहुत भारी भारी सा या बहुत सांस जल्दी से फूलना शुरू होगा। ऐसे में वो क्या करते हैं, एक पंप होता है, अस्थमा का पंप। अस्थमा रोगियों को डॉक्टर क्या करता है, एक पंप देता है और वो पंप हमेशा अपने साथ रखते हैं। जैसे ही कहीं उनको ये दिक्कत होनी शुरू हुई, उसको स्प्रे करेंगे एकदम से, ऐसे अंदर की तरफ सांस लेते हैं और वो जाकर स्प्रे क्या करेगा, इस पूरे, इस पूरे जाल को एकदम से क्लीन कर देता है। इस पूरे जाल को क्या कर देगा, एकदम से क्लीन। तो जब जो आप, जो फंगस आपके ट्रैकिया के अंदर फंसा था, उस पंप से ये क्या होंगे, एकदम से क्लीन हो जाएंगे और सांस लेने में जो दिक्कत आ रही थी वो भी एकदम से सही हो जाएगी, ठीक है। तो ये होता है अस्थमा रोग, याद रखेंगे। कौन फैलाता है, एस्परजिलस फ्यूमिगेटस फैलाता है। क्लियर हुई भाई बात? हाँ जी मैडम समझ में आ गया। अब आ जाओ रिंग वॉर्म पर। रिंग वॉर्म क्या है, दाद। दाद नेशनल टीवी पे एक ऐड आता था, दाद खाज खुजली, ठीक है। दाद खाज खुजली के लिए जालिम लोशन ले जाओ, जालिम लोशन नाम सुना होगा ना? जालिम लोशन का नाम कितने बच्चों ने सुना है, जल्दी बताओ, जल्दी जी। मारा नाम ले लो, प्रभात तिवारी आपका नाम ले दिया है भाई, आपका नाम ले दिया है प्रभात तिवारी जी। दीपक गुजर जी आप किसकी कसम खा रहे हो? कौन हो, कौन है भाई जिसकी कसम खाई जा रही है यहाँ पर? रविकांत जी आपका नाम भी ले दिया। और बताओ और किसका नाम लेना है जल्दी से, पहले नाम ही ले दूं सबके। हाँ जी, हरियाणा से राम राम, बिल्कुल राम राम भाई, राम राम। आ, मैम आप मेरा कमेंट नहीं पढ़ते हो। निशांत जी ऐसी बात नहीं है, आपका कमेंट भी पढ़ते हैं, सबका कमेंट पढ़ते हैं। हरियाणा से जो बच्चे हैं कैसे हो, काचे फाड़ रहे हो क्या? अरे काचे फाड़ रहे हो? अच्छा चलो तो जल्दी से बताएंगे यहाँ पर। एस, ये जो रिंग वॉर्म है, रिंग वॉर्म का नाम सुना होगा, दाद का नाम। एक जो आपकी उंगलियां हैं, उंगलियों के बीच में, ठीक है, गर्दन पर, यहाँ बेल्ट वाले रीजन पर, और यहाँ हाथों के बीच में जो जॉइंट ऐसे मोड़ते हो यहाँ पर एक फंगस का इन्फेक्शन हो जाता है। उस फंगस का नाम आपको अभी बताऊंगी, बट पहले ये सुन लो कि यही होता है क्या, रिंग वॉर्म, ठीक है। ये होता है क्या, ये होता है रिंग वॉर्म, ठीक है। तो ये रिंग वॉर्म किसका इन्फेक्शन है, एक फंगस का। ये फंगस मॉइस्चर में फैलता है न बेटा, जितने भी फंगस है ना मोस्टली कहाँ उगते हैं, ये नमी वाली जगह पर उगेंगे, नमी वाली जगह पर। फॉर एग्जाम्पल जैसे राइजोपस है, राइजोपस, एक बात सुनना, राइजोपस, राइजोपस मैंने बताया था रोटी पर लगने वाला कवक होता है जिसको हम ब्रेड मोल्ड भी बोलते हैं। राइजोपस का दूसरा नाम क्या है? ब्रेड मोल्ड, इसको ब्रेड मोल्ड भी बोलते हैं। रोटी पर लगने वाला ये कवक है राइजोपस। तो ये राइजोपस कब लगेगा रोटी पर? आप रोटी को छत पर डाल दो धूप में, ठीक है, धूप में डाल दो छत पर, तो पूरी छत पर धूप है तकड़ी वाली, कभी भी रोटी पे फंगस लग ही नहीं सकती। रोटी सूख कर बिस्किट बन जाएगी पर फंगस नहीं लगेगी उस पर। आप किचन में छोड़ दो रोटी को, किचन में थोड़ा मॉइस्चर है, धूप नहीं जा रही है, तो रोटी पर बहुत जल्दी क्या होगी, फंगस लग जाएगी। तो फंगस कहाँ पकड़ते हैं चीजों को? ये मॉइस्चर वाली जगह पर जाएंगे, मॉइस्चर वाली नमी वाली चीजों पर लगते हैं ज्यादा। तो जब भी आपकी उंगलियों के बीच पसीना ज्यादा आता है, बेल्ट वाले रीजन पर पसीना आता है, गर्दन पर आता है, तो जहां भी पसीने वाली जगह जहां होगी ज्यादा, वहीं ये फंगस क्या करेगा, अपने अपना घर बना लेगा और आपको रिंग वॉर्म करना शुरू करेगा, दाद, ठीक है, क्या करना शुरू करेगा, दाद। तो देखो दाद को फैलाने वाला जो फंगस है वो कौन सा होता है? अच्छा हाँ, जहां नमी होगी, हाँ जी विनीत जी, फंगस वहीं लगेगा जहां नमी होगी, ठीक है। अजीत यादव, यादव आपका नाम भी ले दिया है, ठीक है, हाँ जी। तो देखो सुनो, यहाँ पर आपको पूछेगा स्कैबीज जो होता है इसको फैलाने वाला फंगस, तो स्कैबीज जो होती है ये होती है ट्राइकोफाइटोन, ट्राइकोफाइटोन कवक के कारण, ट्राइकोफाइटोन, ठीक है, ट्राइकोफाइटोन, ये जो ट्राइकोफाइटोन कवक है ये फैलाता है आपके अंदर क्या, क्या ये रिंग वॉर्म, दाद, ठीक है, रिंग वॉर्म दाद। इसको रिंग वॉर्म क्यों बोलते हैं? इसलिए बोलते हैं क्योंकि रिंग वॉर्म के अंदर ना आपके शरीर पर रैशेज हो जाते हैं इस तरीके से, इस तरीके से राउंड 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 राउंड। कैसे पहचानोगे ये दाद है? तो ऐसे ऐसे रैशेज होते हैं, red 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 round round होते हैं, सर्कल सर्कुलर मोशन के अंदर होते हैं और फैलता चला जाता है ये, फिर जितना इसको टच करोगे या दूसरों के कॉन्टेक्ट में आकर फैलता चला जाता है, ठीक है। फिर इस ये जब फैल रहा है, राउंड राउंड हो रहा है, तो इसमें क्या होता है, इसमें जलन होती है और कभी कभी ईचिंग भी होती है, खुजली भी होती है, ठीक है। तो ये होता है रिंग वॉर्म। चलते हैं अगली बीमारी पर। अगली बीमारी क्या है भाई? अगली बीमारी है आ, खाज, खाज। अच्छा मैंने ये रिंग इसको लगा रखा है, याद रखना, ये जो ट्राइकोफाइटोन है ये रिंग वॉर्म का है फंगस, रिंग वॉर्म का। अब चलते हैं खाज पर बेटा, स्कैबीज। अरे खाज, कभी खाजियाला मुझसे जब भी मैं इसको पढ़ाती हूँ स्कैबीज को, एक एक दिमाग में एक बात याद आ जाती है। एक बार एक बच्चे ने मुझसे बोला था, मैंने पूछा खाज क्या होता है, तो एक बच्चे ने मुझसे बताया मैडम खाजियाला कुत्ता हमने देखा है, खाजियाला कुत्ता। तो कितने बच्चों ने खाजियाला कुत्ता देखा है, जल्दी से बताओ।
हाँ देखो लक्ष्य पनवार बोल रहे हैं, मैडम जी याद मत दिलाओ, मेरा सात साल बाद फंगस से पीछा छूटा है। बिल्कुल, ये फंगल डिजीज एक बार पीछे पड़ जाए तो छोड़ती नहीं है पीछा। अभी अभी रिसेंटली जब कोरोना वायरस आया था तो कुछ फंगल डिजीज आई थी, बताना जल्दी से कौन कौन सी आई थी? kavak janit rog आए थे, जल्दी से बताओ कौन कौन से आए थे, बताना भाई जल्दी से, देखती हूँ कितने बच्चों को नाम है याद। ब्रजे ब्रजवीर सिंह जी आपका नाम भी ले दिया है। पुराने दिन का रिवीजन करा दूं? जो छाज पी, जो छाज पीता है उसको खाज होता है। अच्छा ऐसा तो कुछ भी नहीं है। <clears throat> खाजे वाला कुत्ता यानी गली का कुत्ता आपने देखा होगा, उसको खुजली हो जाती है, मुंह से ऐसे ऐसे खुजाता रहता है। बंदर देखे होंगे ऐसे ऐसे बैठ के खुजाते रहते हैं। आपको खाज हो जाए तो आप भी बंदर ही बन जाओगे खुजाने वाले, ठीक है। तो खाज तो नॉर्मली है, आपके स्किन पर ड्राइनेस की वजह से भी कई बार इचिंग होनी शुरू हो जाती है, कई बार पसीने की वजह से भी एक फंगस आपकी बॉडी पर लग जाता है, या जब आप अच्छे से अपनी बॉडी को साफ नहीं करते हो तब आपकी बॉडी पर फंगस पनपने शुरू हो जाते हैं। तो उन फंगसों में से ही एक फंगस है जो फैलाता है खाज, ठीक है, खाज यानी स्कैबीज। तो खाज को फैलाने वाला जो फंगस है, खाज को फैलाने वाला जो फंगस है, इस फंगस का नाम क्या है आपसे पूछा जा सकता है। अच्छा, मैंने अभी अभी एक क्वेश्चन पूछा था, पहले उसका आंसर करो। अभी कोरोना वायरस आया था, कोरोना वायरस में एक फंगल डिजीज चली थी, कौन सी फंगल डिजीज थी जल्दी से बताओ। नेमोसाइन काम करती है, हाँ जी बिल्कुल, नेमोसाइनिन ही ड्रग हैं जो काम करते हैं। हाँ, ब्लैक फंगस आया था, ठीक है, हाँ जी <clears throat> black fungus भी आया था, व्हाइट फंगस भी आया था, हाँ जी। तो ये थी फंगल डिजीजेस, ठीक है। अब सुन लो इसका फंगस क्या है, सार्कोप्टिस, ठीक है, सार्कोप्टिस एक फंगस है, सार्कोप्टिस स्कैबी इसका पूरा नाम है, सार्कोप्टिस स्कैबी। तो ये ही फैला रहा है हमारे अंदर क्या, स्कैबीज रोग, ठीक है, सार्कोप्टिस, सार्कोप्टिस स्कैबीज, स्कैबीज, स्कैबीज यानी कि, या स्कैबी यानी कि खाज। तो सार्कोप्टिस स्कैबी ये क्या है, एक फंगस, ये फैला रहा है हमारे अंदर खाज रोग, ठीक है, खाज खुजली जो हो जाती है। अब आ जाओ एथलीट फुट पर, एथलीट फुट पर, एथलीट फुट भी किससे होता है? एथलीट फुट भी आपकी फुट, देखो फुट यानी पैर, तो आपके पैर के अंदर फंगस का इन्फेक्शन हो जाता है, इसी को बोलते हैं एथलीट फुट। ये कब होता है इन्फेक्शन? तो आपने देखा जो एथलीट्स होते हैं, गेम वगैरह ज्यादा खेलते हैं, एथलीट्स जो होते हैं वो प्रैक्टिस सेशन में भी शूज पहने रखते हैं और अपना जब गेम खेल रहे हैं तब भी शूज पहने रखते हैं, तो उनके पैर के अंदर बहुत ज्यादा पसीना आता है, बहुत ज्यादा मॉइस्चर इकट्ठा हो जाता है। तो ऐसे बंदों के अंदर एक फंगस उनके पैर में पनपना शुरू हो जाता है, इसी को बोलते हैं हम लोग फंगस। कौन सा फंगस? एथलीट फुट बीमारी फैलाने वाला फंगस, ठीक है। तो ये बीमारी क्योंकि ये ये रोग मोस्टली एथलीट्स को होता है, इसीलिए इसको एथलीट्स फुट बोल देते हैं, ठीक है। इसमें जो आपके पैर का तलवा होता है, पैर के तलवा और पैरों की उंगलियों के बीच में फंगस लगना शुरू होगा। शुरुआती दिनों में खुजली लगेगी, फिर धीरे धीरे तलवे में स्वेलिंग आ जाएगी और पानी सा भरना शुरू हो जाएगा। जो खुजली वाले एरिया है वहां पे पानी पानी सा भरना शुरू हो जाता है, इसको बोलते हैं एथलीट फुट, ठीक है। फंगस का इन्फेक्शन है, कई बार एग्जाम में पूछा है कि एथलीट फुट किससे होने वाली बीमारी है या इसका पैथोजन क्या है। याद रखेंगे ये कवक के द्वारा होता है और कवक का नाम क्या है बेटा? टीनिया। कवक का नाम है टीनिया पैडिस, टीनिया पैडिस, ठीक है। Tinea, tinea pedis, tinea, tinea pedis, pedis से याद रखोगे पैर, टीनिया पैडिस। अभी मैंने आपको दो टीनिया पढ़ाए हैं, एक अभी अभी पढ़ा था टीनिया कैपिटिस, एक अभी भी पढ़ा था टीनिया कैपिटिस, ठीक है। तो जब भी आपको आपको टीनिया कैपिटिस से होने वाला रोग क्या था, जल्दी से बताना जरा। <clears throat> टीनिया कैपिटिस से कौन सी बीमारी होती थी, जल्दी से बताओ, जल्दी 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 से बताओ। हाँ, टीनिया, टीनिया कैपिटिस से कौन सी बीमारी होती थी, अभी अभी पढ़ाया और इशारा भी कर रही हूँ, जल्दी बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। अभी लग रहा है कि आ ही जाएगी chsl की भी डेट आपकी, ठीक है। अभी तो कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। हाँ, गंजापन, बिल्कुल। तो बैल्डनेस यानी कि गंजापन जो होगा वो टीनिया कैपिटिस से होता है, और ये जो आपको एथलीट फुट होता है ये टीनिया पैडिस से होता है। दोनों ही टीनिया टीनिया है, बट दोनों की स्पीशीज अलग है, ठीक है, दोनों की फैमिली अलग है। ये पैडिस है, ये कैपिटिस है। तो याद रखना कैपिटिस से कनपटी, याद रखना कैपिटिस से कनपटी, ये कनपटी होती है ना तो ये गंजी हो जाती है, ठीक है। जब टीनिया का इन्फेक्शन होगा तो ये कनपटी गंजी हो जाती है, याद रखना। तो गंजेपन को फैलाने वाला कवक कौन सा है, झट से पकड़ लोगे, टीनिया कैपिटिस। कनपटी पर होता है गंजापन, कैपिटिस से कनपटी, ठीक है। और आपसे पूछ ले कि एथलीट फुट को फैलाने वाला, तो पैडिस यानी पैर, पैडिस यानी पैर, यानी टीनिया पैडिस फैला रहा है पैर में रोग, और पैर यानी एथलीट फुट, फुट मतलब पैर। तो ऐसे करके याद करके जाना, चीजों को भूलोगे नहीं, ठीक है, भूलोगे नहीं। हाँ जी, बात समझ में आई? हाँ जी या ना जी?
जल्दी से कमेंट करो। आनंद यादव बोल रहे हैं I like you ma'am. अब लाइक करते हो तो क्या कर सकती हूँ, करो लाइक, बढ़िया है, मजे, अच्छी बात है, ठीक है। हाँ जी, समझ में आया सभी को? बंदर को हो जाता है, क्या लिख रहे हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ठीक है। तो ये थे बेटा आपके कवक जनित रोग, फंगस से होने वाली बीमारियां। तो आपसे यहाँ क्या पूछा जाएगा, एक तो बीमारियों का नाम याद रखना, सारी की सारी फंगस से होती हैं। दूसरा बीमारियों का फंगस का नाम याद रखना, या फिर कोई इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे अभी मैंने आपको एस्परजिलस बताया था, फ्यूमिगेटस आपकी बॉडी की कहाँ जाकर रहेगा, ट्रैकिया में रहेगा। इस तरीके से कुछ चीजें हैं वो भी याद रखना, ठीक है। हाँ जी, तो ये फंगल डिजीज का टॉपिक हमारा होता है खत्म यहीं पर। कवक जनित रोग जो होते हैं ये होते हैं यहीं पर खत्म, ठीक है। <clears throat> किसी को कोई दिक्कत यहाँ से तो जल्दी से बताओ, कोई दिक्कत किसी को जल्दी से बताएंगे बच्चे। आश, Asha ji, I like you ma'am, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया, बहुत बढ़िया। अंशुल कुमार भी बोल रहे हैं मैम, पी निकल गया है कमेंट। अच्छा, हमारे यहाँ मेला मूवी वाला गुज्जर है, कहाँ पर है मेवा मेला मूवी वाला गुज्जर? मेवा मेला मूवी जो थी उसका गुज्जर कहाँ पर है? धन्यवाद कार्तिक नोटियाल जी, धन्यवाद। ठीक है, उत्तराखंड से भी बच्चे आ गए और उत्तराखंड का नाम लेते ही मुझे वहां का मौसम याद आ जाता है बेटा। यहाँ तो इतनी गर्मी और उत्तराखंड में कितना सुहाना और कितना बढ़िया मौसम होता है, वाह भाई वाह। ठीक है, एक वीडियो ऐसी भी लाएंगे, एक मैराथन लाएंगे जहां पे आपको रैपिड रिवीजन कराऊंगी सारी बीमारियों का, ठीक है, सारी बीमारियों का रैपिड रिवीजन कराऊंगी। केमिस्ट्री भी आप लोगों की चलेगी आने वाले दस तारीख या पंद्रह तारीख के आसपास, ठीक है। आ, हाँ, गोरखपुर सीएम के शहर गोरखपुर से स्वागत है, तो स्वागत भाई आपका स्वागत कैसे ना करें हम, सीएम की शहर से हैं आप, ठीक है। तो बेटा ये थे आपके क्या फंगल डिजीजेस, कुछ कवक जनित रोग। Biology में अब आपका ऑलमोस्ट जूलॉजी सारी खत्म हो चुकी है, ठीक है। अब आपकी बोटनी ही शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब आपकी कुछ दिनों में बोटनी शुरू हो जाएगी, तो इस महीने के खत्म होते होते मुझे लग रहा है आपकी Biology खत्म हो जाएगी, ठीक है, इस महीने के खत्म होने से पहले ही। आ, चलो चलो जल्दी से अब आओ, अगला जो हमारा जो अगला टॉपिक है मैं सोच रही हूँ आपको करा देती हूँ आज, ठीक। अगला टॉपिक क्या है बेटा हमारा, cell division. Cell division topic आपका रहता है, सेल तो आपको पढ़ा दी है, ठीक है। अगला टॉपिक है सेल डिवीजन। सेल डिवीजन यानी कि कोशिका विभाजन, कोशिका विभाजन। अच्छा, सबसे पहले मुझे सेल के बारे में बताएंगे कुछ बात बच्चे कि सेल क्या होती है। सेल के बारे में कुछ बात बताओ जल्दी से, सेल क्या होती है?
सेल क्या होती है बेटा, जल्दी से कमेंट करके बताओ। मैंने आपको सेल पढ़ा दिया है, सेल तो पढ़ा दिया है, डिवीजन आज पढ़ेंगे। तो सेल रिकॉल करके बताओ सेल क्या होती है जल्दी से। सेल क्या है? स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट बच्चे बोल रहे हैं, बहुत बढ़िया। सजीवों की जीवन की इकाई है, बिल्कुल बढ़िया। मनीष ने बोला है, बिल्कुल बढ़िया है। और विशाल बोल रहे हैं structure and functional unit of organ, organ नहीं ऑर्गेनिज्म, ठीक है, सजीव। हाँ, कुछ बालक पढ़ नहीं रहे हैं तो कोई बात नहीं, विधि को लीजिए, आप उन बच्चों पर नजर रख रहे हो जो बालक पढ़ना रहे हैं। हाँ जी, तो सेल क्या होती है बेटा? सेल किसी भी शरीर की या किसी भी जीवधारी की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है, फंक्शनल और स्ट्रक्चर यूनिट होती है, सब जानते हैं, ठीक है। या ऐसे बोल सकते हो कि किसी भी जीवधारी के शरीर की सबसे छोटी इकाई, किसी भी जीवधारी का जो शरीर है, किसी भी सजीव का जो शरीर है, वो जिस यूनिट से मिलकर बना है उसी यूनिट को बोलते हैं सेल, कोशिका, ठीक है। अब ये जो सेल है हमारे शरीर के अंदर, ये बहुत सारी होती है, मिलियंस में होती है, करोड़ों में होती है, अरबों में होती है, ठीक है। अब ये सेल जब हमने जन्म लिया बेटा, जब हम अपनी माँ के गर्भ में थे या जब हम अपनी माँ के गर्भ में भी नहीं थे, उससे पहले ही जब हम बनना शुरू हुए थे, यानी पिता के स्पर्म और माता के ओवा जब आकर फ्यूज हुए, तो उन्होंने एक सिंगल सेल बनाई सबसे पहले, एक कोशिका बनाई सबसे पहले, ठीक है। अब वो एक अकेली कोशिका ऐसे ऐसे डिवाइड होती चली गई, उससे बन गई अरबों कोशिकाएं, उससे बन गई अरबों कोशिकाएं। जब एक बच्चा नौ महीने के बाद जन्म लेता है तो उसके शरीर में अरबों कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। तो एक अकेली कोशिका से इतनी अरबों कोशिकाएं कैसे बनी? तो यही होता है सेल डिवीजन। सेल डिवीजन क्या होता है बेटा? कोशिकाओं का विभाजन होना। एक कोशिका जब दूसरी कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है तो इस सीक्वेंस को, इस इस प्रोसीजर को ही हम लोग क्या बोलते हैं? Cell division. बात समझ में आई सेल डिवीजन क्या होता है? ठीक है भाई, जब कोई कोशिका अपने भागों में टूट जाए और टूटकर बहुत सारी कोशिकाओं में बट जाए तो इसी को क्या बोलते हैं? सेल डिवीजन, ठीक, कोशिका विभाजन। हाँ जी, कोशिका का विभाजन होना। अब कोशिका विभाजन तो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया कोशिका विभाजन होता है। ये जो कोशिका विभाजन की क्रिया है इसको हम कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं? कोशिका कितने भाग से, कितने पार्ट से डिवाइड हो सकती है, कितने तरीके से किसी भी जीवधारी के अंदर जो कोशिका है वो डिवाइड हो सकती है, ये आपसे कोई पूछ ले तो आप कैसे बताओगे? ठीक है, ये आपसे कोई पूछ ले तो आप कैसे बताओगे? मैम एग्जाम्पल दीजिए। हाँ एग्जाम्पल ही तो मैं अभी बताऊंगी, ठीक है, एग्जाम्पल ही तो अभी बताऊंगी, पहले सुनो मेरी बात। मैं पूछ रही हूँ मैम आप इंस्टा पर हैं? नहीं बेटा, कहाँ मुझे इंस्टा चलाने का टाइम मिलता है, और आप लोगों को भी कैसे मिल जाता है पता नहीं चलता। पूरे दिन तो आप ऑनलाइन क्लासों में लगे रहते हो, रात को आपका रिवीजन चलता है, फिर आपको सोना आराम करना होता है, फिर सुबह उठ के वही रूटीन। इंस्टा पर कहाँ टाइम मिल रहा है जाने का? सोच तो रहे हैं जाएंगे, थोड़ा दिमाग को फ्रेश भी करना चाहिए, दीन दुनिया में चल क्या रहा है ये भी पता होना चाहिए, बट टाइम नहीं मिल पा रहा है अभी तो। ठीक है, आएंगे इंस्टा पर भी आएंगे, ठीक है आएंगे। हाँ तो बेटा जो सेल डिवीजन होता है ये कितनी अवस्थाओं में होता है, सबसे पहले तो ये जानो। जो हमारी सेल है ना वो दो अवस्थाओं में हो, हो जाती है। कोशिका जब विभाजन होता ही होती है बेटा, जब कोई कोशिका विभाजन करती है तो ये दो अवस्थाओं में जाती है। कौन कोशिका, ध्यान से सुनना, जब कोई कोशिका विभाजन कर रही होती है तो इस कोशिका को विभाजन करने के लिए दो अवस्थाओं से गुजरना पड़ता है। आपसे पूछेगा एग्जाम में कि कोशिका विभाजन की कौन कौन सी अवस्थाएं होती हैं या कितनी अवस्थाएं हैं, तो दो अवस्थाएं आप लोग याद रखेंगे कोशिका विभाजन की, ठीक है। कितनी अवस्थाएं याद रखेंगे बेटा? दो याद रखेंगे, ठीक है। हाँ, तो कौन कौन सी? इंटरफेज अवस्था होती है और एम फेज अवस्था होती है, याद रखेंगे। इंटर इंटरफेज इंटरफेज स्टेज, ठीक है, इसको बोलते हैं अंतरा अवस्था, अंतरा अवस्था, ठीक है, इंटरफेज स्टेज या अंतरा अवस्था। और दूसरी फेज होती है एम फेज, इसको क्या बोलते हैं? एम फेज, ठीक है, फेज है ये या स्टेज लिख दिया, फेज, एम फेज, ठीक है। तो एम फेज या एम अवस्था इसको आप बोलते हो, एम अवस्था। तो आपसे एग्जाम में पूछेगा कि कोशिका विभाजन के समय कोशिका किन दो फेजेस में रहती है या किन दो अवस्थाओं में रहती है। तो याद रखना, जब कोई सेल विभाजित हो रही होती है तो पहले उसको दो अवस्थाओं से गुजरना पड़ता है। हर कोशिका को पहले दो अवस्थाओं से गुजरना पड़ेगा। कौन कौन सी ये दो अवस्थाएं हैं? एक है बेटा इंटरफेज, जिसको अंतरावस्था बोलते हैं, और दूसरी है बेटा एम फेज, ठीक है। समझ में आई बात? अरे हाँ या ना? हाँ जी, समझ में आ गई। अब सुनो, आपसे पूछेगा कि ये इंटरफेज अवस्था क्या है और ये एम फेज अवस्था क्या है, ठीक है। इंटरफेज अवस्था क्या है और एम फेज अवस्था क्या है। तो आपसे जब पूछे एम फेज क्या, इंटरफेज क्या, तो सुनो, आपसे जब पूछे इंटरफेज अवस्था क्या है तो बेटा इसको हम स्टार्टिंग स्टेज भी बोलते हैं, स्टार्टिंग, स्टार्टिंग फेज भी बोलते हैं, स्टार्टिंग फेज, ठीक है। ये, ये स्टार्टिंग फेज यानी कि प्रारंभ अवस्था, इसको आप लोग प्रारंभ अवस्था के नाम से भी जान सकते हो, अवस्था, अब प्रारंभ अवस्था क्या? तो बेटा जब कोशिका अपने आप को तैयार करती है विभाजन के लिए, जब कोशिका अपने आप को रेडी करती है विभाजन के लिए, उस अवस्था को बोलते हैं इंटरफेज अवस्था या स्टार्टिंग फेज या प्रारंभ अवस्था। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि कोशिका विभाजन की वो कौन सी अवस्था है जिसमें कोशिका कोशिका विभाजन के लिए तैयार होती है या कोशिका अपने आप को कोशिका विभाजन के लिए तैयार करती है, उस अवस्था को क्या कहते हैं। तो याद रखना, जब कोशिका अपने आप को सेल डिवीजन के प्रोसीजर के लिए रेडी करती है या तैयार हो रही होती है कोशिका विभाजित होने के लिए, उस अवस्था को, उस फेज को जाना जाता है इंटरफेज के नाम से या स्टार्टिंग फेज के नाम से। बात समझ में आई? जैसे आप किसी पार्टी में जाते हो तो पार्टी में जाने के लिए क्या होता है, आपको तैयार होना होता है। तो जब आप रेडी हो रहे हो, मेकअप शेकअप लगा रहे हो, ठीक है, कपड़े पहन रहे हो, ड्रेसिंग कर रहे हो अपने आप को, तो किस अवस्था में हो आप? इंटरफेज अवस्था में हो। वैसे ही एक कोशिका अपने आप को क्या कर रही है, तैयार कर रही है, तो वो कौन सी अवस्था में है? इंटरफेज अवस्था में। अब कोशिका ऐसे तो करेगी नहीं, लिपस्टिक लगाएगी, बिंदी लगाएगी, कॉम्पैक्ट लगाएगी, इस तरीके से। कोशिका बेचारी क्या करेगी, वो तो कुछ प्रोडक्ट कलेक्ट करना शुरू करेगी। यानी कि कौन-कौन से प्रोडक्ट कलेक्ट करना शुरू करेगी, प्रोटीन का प्रोटीन को कलेक्ट करना शुरू करेगी, प्लस न्यूक्लिक एसिड यानी डीएनए को कलेक्ट करना शुरू करेगी। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इंटरफेस अवस्था जो होती है, सेल डिवीजन की इंटरफेस अवस्था जो होती है, उसमें कोशिका कौन-कौन से पदार्थों का एक्यूमुलेशन करती है, कौन-कौन से पदार्थों को इकट्ठा करना शुरू करती है, कौन-कौन से पदार्थों का निर्माण करना शुरू करती है। तो यहाँ कोशिका किसका निर्माण करना शुरू करेगी भाई? तीन नहीं होते, हाँ तीन अभी मैं पढ़ाऊंगी, रुक तो जाओ आशुतोष जी, रुक तो जाओ, अभी पढ़ाऊंगी मैं, ठीक है, सुनते जाओ चीजों को जो मैं बता रही हूँ, ठीक। हाँ, तो ये जो आपको पूछेगा कि ये जो इंटरफेस अवस्था होती है कोशिका विभाजन की, इसमें कोशिका कौन-कौन सी चीजों का निर्माण करना शुरू करती है, तो ये प्रोटीन और डीएनए का निर्माण करना शुरू कर देती है हमारी जो सेल होती है, ठीक है। अब आ जाओ एम फेज। एम फेज कितने तरीके की होती है, तो एम फेज होती है तीन तरीके की। भाई स्टार्टिंग स्टेज तो ये हो गई इंटरफेस, अब उसके बाद के जितनी भी अवस्थाएं आएंगी वो सारी आती हैं एम फेज के अंदर, वो सारी आती हैं एम फेज के अंदर। अब कोशिका किस तरीके से डिवाइड हो रही है, किस टाइप को चूज कर रही है डिवाइड होने के लिए, ये सारी आती है एम फेज में। अब आपसे पूछ ले एम फेज अवस्था में कौन कौन सी चीजें आती हैं, तो माइटोसिस, ठीक है, माइटोसिस, जिसको हम बोलते हैं समसूत्री विभाजन। तो समसूत्री तरीके से कोशिका विभाजित हो सकती है। ये किसकी अवस्था, कौन सी अवस्था का फेस है, कौन सी अवस्था के अंदर आता है ये? एम अवस्था के अंदर। तो माइटोसिस या समसूत्री। फिर है मियोसिस, फिर है मियोसिस, मियोसिस यानी अर्धसूत्री, अर्धसूत्री। तो कोशिका अर्धसूत्री द्वारा यानी मियोसिस द्वारा भी डिवाइड हो सकती है। पढ़ेंगे इनको अभी आगे चलकर कि ये है क्या, अर्धसूत्री क्या होता है, समसूत्री क्या होता है, ठीक है, अर्धसूत्री। और तीसरा क्या हो सकता है बेटा? एमाइटोसिस। तीसरा हो सकता है एमाइटोसिस, ठीक है, एमाइटोसिस या इसको हिंदी में मुझे एमाइटोसिस ही पता है, एमाइटोसिस हिंदी में क्या बोलते हैं देखकर बताएंगे आप लोग मुझे, एमाइटोसिस को हिंदी में क्या बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीन तरीके से हो सकते हैं, ये तीन अवस्थाएं आती हैं किसके अंदर, ये तीन अवस्थाएं आती हैं आपकी एम फेज के अंदर। तो पूछेगा एम फेज या एम अवस्था से कौन कौन सी अवस्थाएं संबंधित है, माइटोसिस, मियोसिस, एमाइटोसिस, समसूत्री, अर्धसूत्री और एमाइटोसिस, ठीक है। अब ये जो एमाइटोसिस है ना, इस पर थोड़ा सा ध्यान देना, ये जो एमाइटोसिस है इस पर थोड़ा सा ध्यान देना। ये सभी जो भी आपके मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है बेटा, जितने भी ऐसे ऑर्गेनिज्म है जिनको देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता नहीं है, उन सब के अंदर ये जो एम अवस्था है ना, ये दो अवस्थाओं में कंप्लीट हो जाती है। एक तो माइटोसिस और दूसरा क्या, मियोसिस। किसके अंदर? जो भी आपके मल्टी सेल्यूलर होंगे, मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म जो होंगे, ठीक है, मोस्टली बहुकोशिकीय जो होंगे, बहुकोशिकीय, जैसे कि आप लोग, हम लोग, कुत्ता, बिल्ली, गधा, घोड़ा सब, ठीक है। लेकिन ये जो एमाइटोसिस है ये किसके अंदर होता है? तो बैक्टीरिया की कोशिका के अंदर, जो एक जीवाणु है उसकी कोशिका में केवल एक ही प्रकार का विभाजन होता है, कौन सा, कौन सा बेटा? एमाइटोसिस। तो बैक्टीरिया में ही माइटोसिस और मियोसिस ये दोनों नहीं होते, बैक्टीरिया की कोशिका में एक ही तरीके का विभाजन होता है, एमाइटोसिस। एग्जाम का बना हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आपसे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जीवाणु की कोशिका किस प्रकार का विभाजन करती है या जीवाणु की कोशिका किस प्रकार की प्रक्रिया द्वारा विभाजित होती है, ठीक है। तो आपको बताना है आ, असूत्री, हाँ असूत्री बोल सकते हैं इसको, असूत्री। तो असूत्री विभाजन द्वारा, एमाइटोसिस द्वारा विभाजित होती है बैक्टीरिया की सेल, ठीक है। बात समझ में आई बेटा? हाँ जी, एमाइटोसिस यानी बैक्टीरिया की सेल जो होती है, ठीक। हाँ, तो ये चीजें आपको समझ में आई या नहीं, जल्दी से बताओ। थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक है इसलिए आराम आराम से समझा रही हूँ चीजों को, फिर भी नहीं समझ में आ रही है तो फिर आपको क्या करना है, <laughs> फिर आपको क्या करना है, क्या बताऊं क्या करना है, ठीक है। समझ लो चीजों को, बस समझ लो।
अभी तक का यहाँ तक का समझ में आया भाई? हम पढ़ रहे हैं सेल डिवीजन। सेल डिवीजन जब होता है, कोई कोशिका जब कोई विभाजन के लिए तैयार होगी तो वो दो अवस्थाओं से गुजरती है। पहली अवस्था क्या है बेटा? पहली अवस्था है इंटरफेस अवस्था, इसी को स्टार्टिंग स्टेज के नाम से भी जानते हैं, प्रारंभ अवस्था भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये वो अवस्था है जिसमें कोशिका अपने आप को तैयार करती है कोशिका विभाजन के लिए। कोशिका विभाजन के लिए जब कोई सेल प्रिपेयर हो रही है तो उस अवस्था को बोलेंगे इंटरफेस अवस्था। इसमें क्या होता है? तो इसमें कोशिका कलेक्ट करती है प्रोटीन और डीएनए। किस किस का निर्माण कर रही है? प्रोटीन का और डीएनए का निर्माण कर कर इकट्ठा कर लेती है अपने पास, ठीक है। अब आगे की अवस्था में जाने के लिए उसको ये चीजें जरूरी हैं तो वो इकट्ठा करके रख लेती है अपने पास, ठीक है। अब दूसरी अवस्था क्या है सेल डिवीजन की? ये है एम अवस्था। एम इसके अंदर ना बेटा ये जो स्टार्टिंग फेज है, ये जो स्टार्टिंग फेज है इसमें कुछ अवस्थाओं के नाम भी आपसे पूछे जाते हैं। इसके अंदर कुछ अवस्थाएं आती हैं जैसे कि जी, एस और S two stage, G S S two stage. Interphase अवस्था में इसकी तीन, इसके अंदर तीन अवस्थाएं इंक्लूड हैं, ठीक है। आपसे पूछे जी अवस्था किस अवस्था से संबंधित, तो बेटा इंटरफेस से। आपसे पूछे एस अवस्था किस अवस्था से संबंधित, तो इंटरफेस से। आपसे पूछे एस टू अवस्था किस अवस्था से संबंधित, तो इंटरफेस से। इन सारी अवस्थाओं में अलग अलग काम करती है सेल, पढ़ाएंगे इनको कैसे कैसे करती है, ठीक है। दूसरी अवस्था क्या आती है? एम अवस्था। एम अवस्था तीन तरीके की होती है, माइटोसिस, मियोसिस, एमाइटोसिस। एमाइटोसिस केवल बैक्टीरिया में होता है, बाकी माइटोसिस, मियोसिस सभी बहुकोशिकीय जीवों में होता है, ठीक है, मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म में होता है। बात समझ में आ रही है? क्या हुआ भाई? कोई मुर्गा के बारे में पूछ रहा था कुछ, बुद्धर सिंह। अच्छा, दीपक पंत बोल रहे हैं अच्छे से समझ में आता है मैडम जैसा आप समझाती हो। तो यहाँ तक सभी को समझ में आया भाई? बोलो हाँ या ना, ठीक है। चलो तो यहाँ तक जिसको समझ में आई सारी। अच्छा ये मैंने जी एस टू लिख दिया है, रुको अभी मुझे दिखा, ये एस टू नहीं जी टू है बेटा, जी टू, ठीक है, जी टू अवस्था है ये। तो आगे की जो अवस्थाएं हैं यहाँ जो ये सेल डिवीजन के अंदर वो हम पढ़ेंगे कल की क्लास में, ठीक है। आज हम इतना ही रहने देंगे, ठीक, आज हम इतना ही रहने देते हैं, ठीक बेटा। मुर्गा बनने को नहीं समझ आ रहा है, मुर्गा बनना जिसको नहीं समझ आ रहा है, हाँ, मुर्गा कैसे बना रहे हो? तो आज की क्लास को करते हैं यहीं ऑफ बेटा। आज रात दस बजे की जो क्लास है उसमें आप जरूर आइएगा, सभी के सभी बच्चे ऑनलाइन आइएगा, ठीक है। इसको मैं आपको समझाऊंगी कल, क्योंकि अभी जैसे स्टार्ट करती हूँ फिर टाइम हो जाता है, चीजें यहीं छूट जाएंगी, फिर दोबारा से शुरू करनी पड़ती है, ठीक है। तो कल की क्लास में स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे इसको, सारी अवस्थाएं बताऊंगी, जीवन अवस्था, एस अवस्था, एस जी टू अवस्था, माइटोसिस, मियोसिस, ये सब पढ़ेंगे कल, ठीक है। तो आज की क्लास में रहने देते हैं इतना ही।
मिलते हैं आज रात दस बजे, सभी बच्चे मिलेंगे प्रैक्टिस सेशन के साथ, ठीक है। तो सभी को बच्चों, सभी को हमारा नमस्कार, अपना रखेंगे ध्यान।